आज जो हमारा और आपनों का चेप्टर है वो है नर्वस कौरडिनेशन बजाएगे कि हम और आपनों डारेक इस चेप्टर को स्टार्ट कर ले हम पहले जरूर डिफाइन करेंगे कि ये कौरडिनेशन का मतलब बायो में होता क्या है इसकी बढ़ी आसान डिफिनिशन है लिखा लेता हूँ दी हार्मोनियस ह-a-r-m-o-n-i-o-y-o-s दी हार्मोनियस फंक्शनिंग अफ्टी इंटर रिलेटिड इंटर रिलेटिड आपलों आपलों गिफिनिशन की बहुत या साल है दी हर्मोनियस फंक्शनिग आपलों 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 इंटर दी आपलों गिफिनिशन की अदर देखले तो तोड़ा सहा मैं जो मुझ के नज़ेस हाँ जयान को सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब unless फिश आपस है और इसका मतलब होता ही है अंड्रस्टेंडिंग से ऑश होता है अंड हैं और स्टेंडिंग मीज को पृप्ष यह ही हॉं The understanding functioning of the interrelated organs are parts or structures is called coordination. इसका मतलब यह हुआ, कि फर एक्जामपल अगर आप लोग हीमेन बिंस के बार्डे को देख लें, इसमें मुख्तलिफ किसम के organs present है, इन में मुख्तलिफ किसम के parts present है, इन में मुख्तलिफ किसम के structures present है. हर एक का अपना अपना एक function होता है. जैसे फर एक्जामपल हार्ड है, इसका function यह है कि यह blood को pump करेगा. फर एक्जामपल हीमेन बिंस के बाड़ी के अंदर lungs है, इसका function यह है कि वो exchange of gases कराएगा. हीमेन बिंस के बाड़ी के अंदर digestion सिस्टम है, वो digestion कराएगा. सर्कुलेटरी सिस्टम है, वो सर्कुलेशन कराएगा. मस्कुलर सिस्टम है, वो movement कराएगा. शाबा से skeleton सिस्टम है, वो support आपको provide करेगा. इसके इलावा भी और मुक्तलिफ किसम के structure present है, हर एक का अपना अपना एक function होता है. तो जो एक body है, human beings है, body है, इसके अंदर मुक्तलिफ किसम के organs present है, structure present है, इनके बीच में बड़ी जबर्दस understanding होती है, harmony होती है, के heart अपने blood को pump करना है. लंग्स अपने exchange of gases करना है, digestive system अपने digestion करनी है, muscular system अपने movement करानी है, skeletal system, bones वगएरा अपने support प्रोवाइड करना है, eyes अपने vision करना है, ears अपने hearing करनी है, हर एक का अपना अपना एक function होता है, इसमें कोई शक नहीं है. लेकिन, यह जो understanding होती है इनके बीच में, आपने ये करना है, आपने ये करना है, ऐसा नहीं हो सकता, के heart है, आज blood pump करेगा, कल को वो चाहे के नहीं। मैंने blood को pump नहीं करना है, मैंने lungs की तरह exchange of gases करना है, ना ओना, इससे नहीं हो सकता. लंग्स ऐसा नहीं कर सकते कि आज़ वो कहे कि नहीं मैंने exchange of gases नहीं करना है बलके मैंने digestive system किता ना food को digest करना है नो नो तो organs के बीच में लेकिन एक animal के organs के बीच में structures के बीच में यह जो understanding होती है आपने ये करना है मैंने ये करना है आपने इस तरह से करना है इस अंडरस्टेंडिंडिंग को हम कहते हैं कोर्डिनेशन अब इस कोर्डिनेशन में किन किन सिस्टम्स का रोल होता है हर एक सिस्टम का रोल है अगर आपनों किसी भी सिस्टम को देख ले हर एक सिस्टम का कुछ कुछ रोल जरूर होता है लेकिन वो जारे के साथ आपके कोर्स करेंद नहीं है कि तो स्वी और सिरुफ दो ही है number one nervous coordination whom पढ़ेंगे हम देखेंगे कि इन में nervous system कैसे रोल होता है कि ये आरगन्स के बीच में कौर्डिनेशन लाता है आरगन्स के बीच में अंडरस्टेंडिंग लाता है कि आपने ये करना है आपने ये करना है तो इस चेप्टर में हम और आप लोग सिर्फ और सिर्फ इसी ही चीज़ को देखेंगे कि नर्वोस सिस्टम का कीसे रोल होता है इस अडर्सटेंडिंग को productive करने में जब के एक और भी coordination system आपके course के अंदर है और इसको हम और आप लोग कहते है chemical coordination और जो chemical coordination है वो भी आपके course के अंदर है इनको भी हम और आप लोग पढ़ेंगे कि मुख्तलिफ किसम के केमिकल्स यानि जो हर्मोन्स वगरा होते हैं ये कैसे आर्गन्स के बीच में ये हर्मनी जो होती है अंडर्सेंड्नी जो होती है ये फिर ले आते हैं तपके पूरे course के अंदर सिर्फ और सिर्फ ये दो ही chapters जो के coordination के बारे में हैं बजाएंगे कि फिल्हाल हम और आप लोग nervous coordination को start कर ले start करने से पहले इन दोनों chapters में दो main differences है course में भी है चुँगे इटा के लिहां से ये कुछ हद तक important होते हैं इससे लिए जरूरी है कि वो दो पॉइंट्स में आप लोगो पहले समझा दो फिर चेमिकल कोडिनेशन में उन दो पॉइंट्स को हम और आप लोग डिसकस नहीं करेंगे इधर ही मैं आप लोगो बता देता हूँ लेकिन यह बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप लोगो पता ह अगर हमोर अपलोग दोग लिए तो जो नर्वोस कोडिनेशन है हमारे साथ इसका जो बैस्ट chooses and function यूनेट है इसको हम और आप लोग नियूरान कहते हैं बहुत ही आसाँन है यानि नियुरान is the basic structural and functional unit of the nervous coordination लेकिन जो chemical coordination है इसके basic structural and functional unit को हम आम तोर पे hormones कहते हैं इसका मतलब यह हुआ hormone is the basic structural and functional unit of the chemical coordination one तो अगर आप लोग निवरान्स को देख ले एक human being के body के अंदर ये 100 billion से भी ज्यादा होते हैं हम पढ़ेंगे course के अंदर है 100 billion से भी ज्यादा निवरान हमारे body के अंदर present होते हैं लेकिन अगर हम और आप लोग chemical coordination को देख ले और hormones को हम और आप लोग count करना शुरू कर ले तो आपके course में बामुश्किल बामुश्किल 50-60 भी नहीं है बाहरान अगर हम और आप लोग सब glands को ले ले सब hormones को हम count कर ले तो maximum 100 या 200 या 300 बन जाएंगे इसका मतलब भी हुआ कि जो hormones होते हैं ये human beings के body के अंदर hundreds में present होते हैं तो अगर मैं पूछूं कि जो nervous coordination है और जो chemical coordination है इसमें largest वाला कौन सा है इसमें कोई शक नहीं है nervous coordination ही largest coordination system होता है तब जाके इनके साथ मैं पहला point लिक्वा लेता हूँ इसमें भी कोई शक नहीं है कि जो chemical coordination है वो second largest coordination system हमारे बाड़ी के अंदर ये present होता है तो ये दो points पहला पहला point आपके जिन में ये होना चाहिए कहीं MCQs के अंदर पूछा गया कि human beings के body के अंदर सबसे largest coordination system कौन सा वाला है तो फिर वो nervous वाला होगा second largest coordination system कौन सा वाला है तो फिर ये chemical coordination होगा second point वो ये है कि nervous coordination को जब हम और आप लोग पढ़ेंगे तो उदर पे brain होगा spinal card होगा brain में एक part है जिसको हम और आप लोग हाईपो तेलामस कहते है हम पढ़ेंगे भी तो हाईपो तेलामस जो के brain के अंदर present होता है इसके बिलकुल नीचे पेचूटरी ग्लेंड present होता है और यू नो पेचूटरी ग्लेंड इस पार्ट आफ थी chemical coordination क्योंकि वो तो ग्लेंड है तो हाईपो तेलामस उपर है इसके नीचे वो पेचूटरी ग्लेंड है पेचूटरी ग्लेंड का main function ये है कि chemical coordination के अंदर बाकी जितने भी ग्लेंड है इसको इसने directly या indirectly control किये हुए है तो इसलिए तो पेचूटरी ग्लेंड को हम master gland भी कहते हैं क्योंकि इसने बाकी sub glands को control किया हुआ है directly या indirectly लेकिन जो पेचूटरी ग्लेंड है जो के hypothalamus के नीचे होता है तो जो hypothalamus है हम पढ़ेंगे इस और पेचूटरी ग्लेंड के बीच में एक stack होता है STAL के stack होता है डंडी होती है जिसके तो ये आपस में attach होते हैं लेकिन पेचूटरी ग्लेंड किसी भी हार्मोन को आगर release करता है तो उसको control करने के लिए उदर hypothalamus से एक factor आता है सिर्फ इशारा दे रहा हूँ आप लोगोंने पढ़ा भी होगा हम और आप लोग इसको पढ़ेंगे भी एक factor आता है वो हाइपोतेलमस से उस टाक के तरू नीचे पेचूटरी ग्लेंड को आ जाता है उस factor को पेचूटरी ग्लेंड पहचान लेता है और इसके result में उस हर्मोन को secret कर लेता है वो हर्मोन चल जाता है जो दूसरा ग्लेंड होता है वो इनको पिर control करता है इसका मतलब यह हुआ कि पेचूटरी ग्लेंड जिसको हम और आप लोग master ग्लेंड कहते हैं जिसने chemical coordination के हर एक ग्लेंड को directly या indirectly control किया हुआ है तब जाके हम इसको master ग्लेंड कहते हैं लेकिन यह पेचूटरी ग्लेंड यानि master ग्लेंड इट itself is under the control of hypothalamus लेकिन जो hypotalamus है that is part of the nervous system one इसका मतलब यह हुआ कि nervous system superior भी है तो जो दूसरा point है जो खुबसूरत point है वो इसके अंदर यह है कि जो nervous coordination होता है यह superior यानि सबसे top पे है यह coordination system होता है लेकिन जो chemical वाला है superior तो नहीं है हाँ आप लोग लिख सकते हैं कि यह inferior होता है तोड़ासा इसके नीचे जो है यह फिर present होता है तो यह दो points है course के अंदर इन्होंने discuss किये हुए है चोटे चोटे अलफाज में इन्होंने इसको discuss किया हुआ है लेकिन इसके अंदर concept यह है कि आप लोग को पता हो कहीं पूचा गया कि human beings के बाड़ी के अंदर सबसे largest coordination system है कौन सा है तो भी आप लोग को पता होना चाहिए कि नर्वस है लेकिन कौन सा वाला superior है तो भी नर्वस वाला है जो chemical वाला है वो second largest है और फिर यह inferior होता है और भी coordination system हमारे बाड़ी के अंदर present है तो तीसरे नंबर पे कौन है चोते नंबर पे कौन है पांचों नंबर पे कौन है वो आपके course में फैल हाल नहीं है वो आगे जाके आप लोग को पता चल जाएगा आज जिस चीज़ को हम और आप लोग शुरू कर रहे हैं वो nervous coordination है यानि जो largest है और जो superior है लेकिन इसका जो basic structure and functional unit है इसको हम और आप लोग निवरान कहते हैं तो अभी जिस चीज़ को हम और आप लोग discuss करेंगे वो कोई और चीज़ नहीं होगी वो निवरान ही होगा तो निवरान को हम और आप लोग पहले discuss करेंगे कि ये निवरान क्या होते हैं पिर हम और आप लोग आगे जाएंगे ये सारा कुछ कैसे present होता है ये जो निवरान होता है, शाबसे, ये जो निवरान होता है, निवरान के लिए आप ही के बुक ने एक और लफ़ भी इस्तेमाल किया हुआ है, वो है नर्वसेल, ये इसलिए बता रहा हूँ कि बाद दफ़ा एमसी की उज़ में निवरान की बजाए वो लफ़ नर्वसेल लि को लिखते हैं लेकिन याद रख ले कि मैं नरुफ को अंडरलाइन कर रहा हूं ये नरुफ इसका मिमेंक ये नरुफ अची कार्प programmed और अगर Juvent ये बात में आपके सम्हें पहले बिशार कि हूई थी कि अगर सेल के अंदर सेल division ना हो, number नहीं बढ़ता, growth होती है, तो कुछ cell में growth ज्यादा होता है, कुछ cell में growth कम होता है, जिस तरह के muscle के cell से इन में growth होता है, तब जाके मैंने उदर भी आप लोगों को ये बात समझाई वी थी, कि जब हम muscle के cells के structure को बनाएंगे, तो elongated बनाएंगे, cylindrical हम बनाएंगे, इसी तरह से ये जो neuron होते हैं, चुनके इनके अंदर भी growth होता है, तो इनके size को भी जब हम बनाते हैं, shape को हम बनाते हैं, elongated बनाते हैं, वो जो 9-10 में आप लोग cell का वो जो typical goal सा structure होता है, इस जैसा हम इसको नहीं बनाते, तो इसके पीछे secret क्या है, रास क्या है, एक ही है, चुनके इसके अंदर growth होता है, लेकिन वो growth round नहीं होता, elongated होता है, तब जाके इनका जो shape होता है, वो भी फिर elongated बन जाता है, जो cells होते हैं, like for example, हम और आप लोगो नहीं ने फरान को भी पढ़ा हुआ था, कि आसानी के लिए, आसानी के लिए, हम इनको दो parts में हम इनको study करते हैं, capsular, beta, tubular, beta, इसी तरह से चुनके nerve का cell भी lengthy cell है, बड़ा cell है, मीटर में इसकी length होती है, तो असानी के लिए, हम इनको आम तोर पे, दो parts में हम इनको study करते हैं, दो parts में हम इनको study करते हैं, तो आपके course ही के लिहास से, कि जो निवरान होता है, जो nerve cell होता है, इनके दर जो दो main parts present होते हैं, इन में से एक को हम और आप लोग कहते हैं, शाबा से cell body, लेकिन cell body के लिए आपके बुक ने एक और लफ़ भी लिका हुआ है, सोमा, लेकिन अगर आप लोग तीसरा लफ़ लिकने चाहे हम इसको साइटान भी कहते हैं, कुछ लोग इसको पेरी, केर beyond भी लोग इसको कहते हैं, तो ये four different names है, cell body के लिए, सोमा के लिए, शाबा से हम और आप लोग इनको पिराम तर पर ये हम इसको कहते हैं, लेकिन इसके अदर जो दूसरा structure, दूसरा part present होता है, इनको हम कहते है, nerve fibers, लेकिन आपके बुक ने nerve fibers के लिए एक और लफ़ भी लि parts present होते हैं, एक cell body होती है, सोमा होता है, साइटान या पेरी केरियान होता है, जब कि जो दूसरा part होता है, इसको हम आम तर पे nerve fibers या fibers structures हम इनको कहते हैं, लेकिन ये बात आपके साथ पिर भी में share कर लो, कि जो निवरान है, जो कि एक cell है, cell हमेशा के लिए structure यूनिट भी हो लेकिन इसका जो function है, वो कोई और नहीं है, जो function होता है, इसको हम और आप लोग physiology कहते हैं, तो जो निवरान के cell का structure कैसे होता है, वो भी आपके course के अंदर है, हम पहले इसको पढ़ेंगे, तो पिर निवरान के cell का function क्या है, physiology क्या है, नो डाउट वो कोई और नहीं है, वो हम और आप लोग पढ़ेंगे, और निवरान के function को भी हम और आप लोग पढ़ेंगे, जिस तरह के हम और आप लोगो ने, निवरान के structure को भी पढ़ा हुआ था, निवरान के function को भी हम और आप लोगो ने पढ़ा हुआ था, इसी तरह से muscle के cell के structure को भी हम और आप लोगो न वो निवरान के सेल का function नहीं है function हम और आप लोग इसके बाद इसको पढ़ेंगे तो जो निवरान के सेल का जो structure होता है आपके course के मुताबिक कहीं पूचा गया इसके अंदर कितने main parts present होते हैं तो दो main parts present होते हैं cell body है और nerve fibers है या fiber structures होते हैं अगर आप लोग इसको physics या chemistry की तरह equation number one का नाम दे दे तो अच्छी बात होगी लेकिन ये जो nerve fibers होते हैं fiber structures होते हैं आपके course के मुताबिक कि हम और आप लोग इसको फिर दो parts में हम इसको separate कर सकते हैं या जो nerve fibers है या शाबसे जो fiber structures होते हैं ये जो लफज है ये neuroscience में या इस chapter के अंदर हम इनको दो अलफास के लिए हम इसको लगाते हैं इसका मतलब dendron और इसका मतलब plus exam भी होता है यानि जब भी आपको eta में MCQs के अंदर nerve fibers या fiber structure का नजर आ जाए तो इसका मतलब हमेशा के लिए dendron plus exam होंगे तो physics और chemistry की तरह हम और आप लोग इसको फिर equation number two हम और आप लोग इसको कह सकते हैं तो अगर आप लोग इस equation two की value equation number one के अंदर लगा दे तो फिर ये आपके साथ कैसे आजाएगा वो आपके साथ ऐसे आजाएगा कि neuron R nerve cell R nerve is equal to cell body शाबसे cell body या सोमा या साइटान या पेरी के लियान प्लस नरूफ फाइबर्स की जो value है वो तो डेंडरान प्लस एक्जान है तो कुछ बुक्स जिनमें आपकी किताब भी शामल है वो फिर आम तोर पे neuron को लिखते हैं कि neuron के अंदर तीन main parts present होते हैं इनमेंसे जो एक होता है इसको हम और आप लोग cell body कहते हैं दूसरे को हम लिंडरान कहते हैं और तीसरों को फिर हम और आप लोग exam कहते हैं तो फिर हम हम और आप लोग ऐसे भी कह सकते हैं कि neuron के अंदर तीन main parts जो है ये present होते हैं हम और आप लोग हर एक part को one by one हम इसको discuss करेंगे इसके अंदर बड़े खुबसूरत और मज़दार मज़दार से points हैं और सारे के सारे आपके जिनमें होने भी चाहिए तो इन चीज़ों को मैं हम और आप लोग discuss करेंगे तो जो निवरान होता है इसके अंदर जो cell body होती है शाबसे ये किस फार में present होती है किदर पे present होती है इसके अंदर क्या क्या होता है इसको प्लीज आप लोग सही तरीके से समझने की कोशश कर ले ये जो cell body होती है जो cell body होती है no doubt इसका जो structure होत और 9, 10 में आप लोगों ने सेल के टिपिकल स्ट्रक्चर को ऐसे बनाया होगा तो कुछ बुक्स लिखते हैं कि चुनके सेल बाडी का ये जो स्ट्रक्चर होता है वो टिपिकल सेल की तरह होता है तब जाके लोग इसको सेल बाडी कहते हैं लेकिन इसके पीछे एक और सीक्रिट भी है, वो भी हम और आप लोग शेयर करेंगे। लेकिन मैं पिर से लिकवा लेता हूँ कि इस सेल बाड़ी के लिए हम जो लिकवाते हैं वो सोमा का भी लिकवाते हैं वो साइटान का भी लगाते हैं और वो पेरी केरियान का लफ़ भी हम इसके साथ लगाते हैं और इसके उपर मैं नमबर वन लिकवा लिकवा लेता हूँ त मेंबरेन हम इसको कहते हैं या बायलाजिकल मेंबरेन हम इसको कहते हैं लेकिन चुंके ये निवरान है ये हमारे लिए तोड़ा अजीज है हमारे लिए तोड़ा स्पेशल है तो इसके सेल मेंबरेन को हम आम तो पर सेल मेंबरेन नहीं कहते हैं इसको हम पिर एक खास किसम का न रहते हैं तो वो निवरान ही होगा जिस्वे कि सनक्री मा मसल के सेल्स के सील में को हम और आप लोगों ने कहा हुआ था कियुक्टी वह सेल भी तोड़風 धाया है सेल्टी थियरी के मैट्रिक्स का लफज भी लगाते है चाहिए ये था कि हम और आप लोग इसके साइटो प्लाजम को भी एक खास किसम का नाम दे दे थे नियूरो प्लाजम लेकिन हम इसको नहीं कहते क्यूं? इसके पीछे भी एक और सिगरट है वो भी आप लोगों को पता चल जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि जो नियूरान होते है इनके अंदर साइटो प्लाजम भी होता है ग्राउन सबस्टेंस भी होता है मैट्रिक्स भी जो है इनके सेल बाड़ी के अंदर प्रेज़न होता है सेल्टियरी के मताबग जो तीसरी चीज़ प्रेज़न होती है वो नियूकलियस होता है नियूकलियस के मताबग नियूकलियस है या नहीं है इसके बेस पे हम सेल्स काम तोर पे दो ग्रूप में हम इनको क्लासिफाई करते है नियूकलियस नहीं है Non-Nucleated Cells या Anucleated Cells Nucleus है Nucleated Cells तो अवल पाइंट तो ये है कि जो निवरान है वो Nucleated Cells है इसमें Nucleus है अगर Nucleus है तो क्या एक है? अगर एक है तो मानो या Uninucleate? नहीं, ज्यादा है अगर ज्यादा है तो फिर ये Multinucleate होगा तो याद रख लें जो साबस है कि जो निवरान है ये जो Cells होते हैं ये होते Nucleated है हो मानो Nucleated होते है इसमें एक ही Nucleus जो है ये प्रेजेंट होता है और यू नो कि जब भी एक Nucleus प्रेजेंट हो तो आम तोर पे वो जो Nucleus होता है वो centrally present होता है इसलिए center में वो जो nucleus है ये भी present होता है you know कि nucleus को हम आम तोर पे president of this cell कहते है यानि cell के अंदर झो भी कोई activity हिल वहती है ये the nucleus ही इसको control करते है तब जाके इनके अंदर nucleus present होता है और इस neurone के अंदर जो भी कोई activity होती है यह the nucleus इसको control भी कर लेता है काल्टी न्यूकलियेट था यह यूनी न्यूकलियेट होता है जो निवरान होता है इसमें एक ही न्यूकलियस प्रेजन होता है लेकिन इस न्यूकलियस के अंदर फिर न्यूकलियोलस जो है यह भी प्रेजन होता है मैं इनको स्टो कर लेता हूँ इस न्यूकलियस के अंदर य रहा हुआ है यह वो नूकलियोलस है जो कि इसके अंदर प्रेजेंट होता है और नूकलियोलस के और भी बहुत ज्यादा फंक्शन है लेकिन निवरान में इसका एक में फंक्शन ये भी है कि ये नूकलियस के एक्टिविटी को कंट्रोल करता है क्योंकि ये जो सेल है ये ये जो निवरान होते हैं, अगर आप लोग देख लें, 24 hours में, हम और अप लोग nervous system को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, निवरान बहुत ज़्यादा काम हमारे लिए करता है, मेरे ख्याल में human beings के बाड़ी में 24 hours में जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, वो nervous system नि काबलें MA levels system neuron बहुत जरा काम करते हैस्ब होता है इसका मतलब यह हुआ कि चुछ्छ नइवरा नर्वर सेस्टम बहुत जरा काम कर ता है सकूल जरण होते हैन तो इनर्जी नर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए कुद्रत ने इन इंसिस के अंदर जो energy जो ATP's होते हैं उनके जो powerhouses है इनकी जो concentration है वो बहुत ज़्यादा रखी हुई है and the powerhouse of the cell is called the mitochondria one तब जाके में लिकवा रहा हूँ कि कुदरत ने इन cells के अंदर mitochondria की concentration को बहुत ज़्यादा रखा हुआ है and mitochondria is called the powerhouse of the cell ये बहुत ज़्यादा energy's के लिए बनाते हैं और ये जो होते हैं nervous system इसी के उपर ये काम भी करते हैं खुदा नफास्ता अगर हम mitochondria कहीं इन ATP's को produce ना कर ले amount कम हो जाए तो फिर बंदे को एक खास किसम की fatigue जो होती है ये तकावड जो होती है ये फिर फिल होती है इसलिए कुदरत ने इनके अंदर mitochondria की concentration को भी बहुत ज़्यादा रखा हुआ है नियूरान है बार बार बता रहो इसकी length भी बहुत ज़्यादा होती है मीटर में पहुंच जाता है बास दफाँ यानि एक दो मीटर तक एक सेल की length होती है तो जितनी सेल की length बढ़ेगी एक जगा से दूसरी जगा तक ट्रांसफर करने के लिए सबस्टांसिस को understood बात है किसी वे की जरूरत तो पड़ेगी वो कोई और चीज़ नहीं होती है वो motorways होते हैं वो highways होते हैं and the motorway are highway of a cell इसकाल endoplasmic reticulum तब जाके कुदरत में इनके अंदर endoplasmic reticulum की concentration को भी बहुत ज़्यादा रखा हुआ है लेकिन जो endoplasmic reticulum होता है वो दो तरह का होता है एक rough भी होता है एक smooth भी होता है rough के उपर ribosomes होते हैं smooth के उपर ribosomes नहीं होते हैं तो याद रख ले इनके अंदर जो आम तरह पर endoplasmic reticulum होते हैं वो rough endoplasmic reticulum होते हैं और rough endoplasmic reticulum के साथ ही मैं यहाँ पर लिक्वा रहता हूँ कि इसके उपर जो ribosomes होते हैं यह भी present होते हैं यह जो neuron होते हैं यह जो भी कोई काम करता है बार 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 बता रहा हूँ वो neurotransmitters के तुरू ही करेगा neurotransmitters हम पढ़ेंगे जो neurotransmitters हैं इनको neuron बनाते हैं खास किसम के chemical होते हैं और इनके तुरू आपस में coordinate करते हैं neuron आपस में coordinate करते हैं इनके तुरू यह पर फारम करते हैं ये नियूरो ट्रास्मिटर्स को बनाते हैं, लेकिन जो नियूरो ट्रास्मिटर्स होते हैं, ये हर एक स्टीमॉलस के खिलाफ बनते हैं, तो स्टीमॉलस के कितने टाइप्स बार बार बता रहा हूं, इनको हम और आप लोग काउंट नहीं कर सकते हैं, तो अगर हर एक होते हैं बहुत ज़्यादा होते हैं लेकिन निवरो ट्रस्मिटर्स हैं क्या वो तो केमिकल्स हैं तो जब इतने मुक्तलिफ किसम के केमिकल्स इस निवरान के अंदर बनेंगे तो फिर खत्रत होता है कि कहीं वो जो निवरो transmitter's हैं, वो जो chemical's हैं, आपस में कोई और chemical reaction ना कर ले, और अगर उसने कोई chemical reaction किया, तो फिर इसके result में कोई और chemical बन जाएगा, कोई और enzyme बन जाएगा, कोई और complex बन जाएगा, हो सकता है, वो nervous system के लिए, या आपकी body के लिए खतरनाक हो, हारम फुल हो, तो इस से बचने के ल main function ये है, कि जो मुखतलिफ किसम के neurotransmitters होते हैं, इनको differently pack करते हैं, जब इनको pack करते हैं, तो उन packs को, हम पिर कहते हैं, वीजीकल्स हम पिर इनको कहते हैं, और उन packs को हम पिर वीजीकल्स कहते हैं, और वीजीकल्स जो होते हैं, जो कि nervous system के अंदर, निवरान के अंदर ये present होते हैं, ये आम तर पे इन neurotransmitters, यानि इन enzyme से बरे हुए होते हैं, लेकिन बास दफ़ा जब ये गाल्जी बाडिस packing करत हैं, तो कुछ इन में से outgrowth से वो packing ऐसे बन जाते हैं, कि जिन में वो neurotransmitters होते नहीं, ये खाली होते हैं, इस तरह कि अगर आप लोग देख लिए ये जो टाफी बनाते हैं, जो factories होते हैं, इन में कुछ packs ऐसे होते हैं, जब आप इसको ले ले लेते हैं, कि उस pack के अंदर व हम इसको कहते हैं, sisterny हम इसको कहते हैं, जिसका मतलब कि इसके अंदर वीजिकल्स भी होते हैं, और इसके अंदर sisterny जो है, ये भी present होते हैं, इसे दूसरी example भी आप लोगो में दे रहता हूँ, बाद दाफा गरम चीज़ को आप लोग हाथ लगा लेते हैं, तो either fingers के ओपर य हम इसको कहते हैं, इसका मतलब कि यहां पे भी दो तरग के पैक्स बनते हैं, ये भी इन दो तरग के पैक्स को फिर ये बना लेते हैं, लेकिन आपकी बुक ने एक बड़ा खुश्वरा तलफ और इस्तेमाल किया हुआ है, वो ये है, कि जो galgy bodies होते हैं, इसको मेरे remarker से underline क कर रहा हूँ, साथ में जो rough endoplasmic reticulum है, तो rough endoplasmic reticulum में तो endoplasmic reticulum भी आ गया, plus ribosome भी आ गए, तो अगर आप लोग देख लिए, इन में तो हमारा सब 3 structures हो गए है, number one galgy bodies, number two endoplasmic reticulum, and number three ribosomes, इन तीनों को हम collectively, नीजल्स ग्रेनियूल हम इसको कहते हैं, इन तीनों को हम collectively, शाबह से नीजल्स ग्रेनियूल हम इसको कहते हैं, नीजल्स ये आपके बुक ने, ये आपके बुक ने, ये लफ़ इस्तेमाल किया हुआ है, नीजल्स ग्रेनियूल हम इसको कहते हैं, तो कहीं MCQ के इंदर होना चाहिए निजल ग्रनौल असल में है क्या एक लाइन में आप लोगों बता रहता हूं यह इस निवरान के अंदर ग्रेणूलर स्ड्रक्टर सोते है या इन ग्रेण्स की तरह होते हैं साइटोप्लाजम के अंदर यह प्रिजेंट होते हैं जिनमें यह तीन रावर निउकलियो प्रोटीन बनाते हैं यह थिखना कि तो राइबो नियुक्लियो प्रोटीन बनाते हैं राइबो न्वींख करटेंब नीजर कर आपका आपक कर्क मे curator नियुक्शन यह today और जो राइबोनीउकलिव प्रोटिं है, वो निउरो ट्रसमिटर स्के फरमेशन में पर्ट्रिसिपेट करता है, और चुम्के निउरोरोट्रसमिटर सिर्फ और सिर्फ नर्वस सिस्टम ही के अंदर से बाते हैं तब जाके कुज्रत ने इन के अंदर इन नीजर ग्रेनी ऐस को Bowl we Hong यह प्रेजंट होते हैं जो के यहां पर कुछ प्रेजंट न कोता हैं आपके बूक्र माइक्रों all the ये भी present होते हैं अब ये micro-tubules हैं क्या नो डाउट ये शाबा से ये fibrous proteins होते हैं ये fibrous structures होते हैं fiber की तरह structure होते हैं जो कि इस cytoplasm के अंदर present होता है कुछ books लिखते हैं कि इसका main function ये है कि ये cytoskeleton का काम करता है cytoskeleton से मेरा मतलब ये है ये neuron को एक खास किसम का shape provide करते हैं ये सथरा के human beings के body के अंदर bone का skeleton है हमें एक खास किसम का shape provide करते हैं इसी तरह से इन के अंदर ये micro-tubules होते हैं cytoskeleton होता है cytoplasm का बनना हुआ होता है लेकिन इसका main function ये होता है कि ये नियूरान को एक खास किसम का शेप प्रोवाइड करते है यानि बोन स्केलेटरन की तरह काम करते है तब जाके अगर हाँ देख भी ले हम और आप लोग नियूरान का एक प्रापर स्ट्रक्टर हम और आप लोग इसको डिसकस भी करते हैं लेकिन इनके अलावा इनके अंदर नियूरो फाइब्रिल्स भी प्रेजेंट होते हैं नियूरो मैं यहाँ पे लिक्वा लेता हूँ नियूरो फाइब्रिल्स ये चुंके अलफास बुक ने इस्तेमाल कियो है तब जाके आप लोग को बता रहा हूँ ये नियूरो फाइब्रिल्स जो है ये भी प्रेजेंट होते हैं ये फाइब्र स्ट्रक्चर्स नहीं होते हैं ये वाले फाइब्र स्ट्रक्चर्स थे ये फाइब्रस प्रोटीन्स होते हैं जो कि इस नियूरान के अंदर प्रेजेंट होते हैं पर इसका function क्या है, जहां तक मैंने इसको देखा हुआ है, लिखते हैं, still unknown, यानि इसका जो function है, वो unknown है, लेकिन ये neuron के अंदर present होते हैं, लेकिन microtubules और neurofibrils में फर्ग क्या है, जो microtubules है, ये fiber structures होते हैं, proper structure होते हैं, जिसका function cytoskeleton है, लेकिन जो neurofibrils है, non-fibrils है, लेकिन ये fiberil नहीं होते हैं, ये protein होते हैं, लेकिन इसका function होता है, वो अब तक unknown है, इसका कुछ पता नहीं है, कि इसका असल में function जो है, अखिर क्या है, अगर हम और आप लोग सेल बाडी सोमा साइटान को देख ले, तो इनके अंदर ये मुक्तलिफ parts जो है, present होते हैं, जो कि मैं green marker से यहां पर show कर लेता हूं, उनको हम और आप लोग आप लोग आम तोर पे dendron हम इसको कहते हैं, तो जो dendron होते हैं, ये इन सेल बाडी से ऐसे निकले हुए होते हैं, जिस तरह के हमारा जो head होता है, इन से ये hairs निकले हुए होते हैं, इस तरह से ये structure जो है, ये इन से न होते हैं यह कितने होते हैं नार्मली एक निवरान के ओपर कुछ बुक्स अन्लिमिटेट का लफज लगाते हैं लेकिन अ्लिमिटेट से कहीं खुपशूरत लफ़ इस के keyndry d distraction से इस तरह के तरशीर डंडरान निकलते हैं पिर टरशीर से टेटरा होते हैं इस तरह से निकलते हैं जब फर्धर इसकी division ना हो तो उन डंडराण को हम फिर डंडराइट्स हम इस कहते हैं तब जाके आपके बुक ने ये लफज लिखा हुआ है कि डेंडरान एंडेंडराइट्स यानि डेंडरान के उपर डेंडराइट्स होते हैं ये फाइन ब्रांच चीज होते हैं ये इन ही डेंडरान से प्रेजेंट होते हैं तो अगर आपनों तोड़ा सोचे कि एक न कि किने डेंडराइडिस निकले कि इसका मतलब यह हुआ कि निवरान के उपर किसी यह बऊच जाद हम और आप लandsन कंप शेंगे हम और आप यस volunteering तक नहीं कर सकते यह unlimited कोर्स में ट्रांसडीव सर भी ने इसका मतलब ये हुआ तक कि आपके ये आगे किसी किसम का मसलड जो है और आपके लिए क्या है create ना कर सके क्यों हम इसको receptor कहते हैं क्योंकि यह लफ रिसीव से निकला हुआ है receptor का मतलब यह है यह किसी चीज़ को रिसीव करेगा यह किसी चीज़ को रिसीव करेगा आखिर किस चीज़ को रिसीव करेगा the one and only thing और इसको हम और अप लोग स्टिमुलस कहते हैं और स्टिमुलस कहते हैं अब स्टिमुलस किया है वो चेंज है चेंज किया है इसको मुख्तलिफ लोगों ने यानी चेंज अगर आप लोग रूम में देखले ते्प्रिचर में चेंज आता है इस स्टीमूलस वन, लाइट में चेंज जाता है, इस स्टीमूलस वन, आपके बाड़ी में पेन प्रोड्यूस होता है, इस स्टीमूलस वन, आप कुछ देखते हैं, इस स्टीमूलस वन, आप किसी चीज़ को टेस्ट करते हैं, इस स्टीमूलस वन, आप किसी चीज़ को सुन वारे लिए स्टीमॉलस है वाइट वाला स्टीमॉलस है इसका शेप स्टीमॉलस है क्या काम करते हैं स्टीमॉलस है किस तरह से लिक रहा है आर स्टीमॉलस है तब जाके तो आप इसको आइडिटिफाई कर लेते हैं तो इन स्टीमॉलस के लिए ये रिसेप्टर जो होते हैं व और एक stimulus के खिलाफ receptors होने चाहिए, अगर नहीं होगा, तो फिर identification में मसला होगा, उस चीस को आप लोग नहीं पहचान सकेंगे, तो मुक्तलिफ लोगों ने, बजाए ये के receptors को one by one, हम इसको discuss कर ले, मुक्तलिफ basis पे stimulus को classify किया हुआ है, तो जिस पे इस पे आप stimulus को classify करेंगे, उसी ही बेस पे पिर आप लोग receptor को भी classify कर लेंगे, जैसे for example, क्या stimulus हमारे बाड़ी से outside है, external stimulus, तो वो receptor जो external stimulus के लिए responsible है, will be called external receptor, लेकिन वो stimulus जो हमारे बाड़ी के अंदर आ जाए, change हमारे बाड़ी के अंदर आ जाए, that stimulus will be called as the internal stimulus, तो उस internal stimulus के लिए, जो receptor is responsible होंगे, will be called is the internal stimulus, इसी तरह से वो जो stimulus है, क्या वो chemical है, अगर chemical के लिए वो receptor है, तो फिर chemical receptor, वो mechanical है stimulus, तो फिर mechanical receptor, वो electrical है, तो फिर electrical receptor, इसको मतले है कि जीस बेस्पे आप stimulus को classify करेंगे, उसी ही के बेस्पे आप receptor को भी classify करेंगे, आपके course में कुछ receptors है, बुक आपके साथ होना एक दो मिनट के बाद हम और आप लोग इसको फिर रिंग देंगे जो टेक्निकल पॉइंट से बताऊंगा आप लोग इसको फिर अंडरलाइन कर लेंगे क्योंकि उसके अंदर कोई इसके समका कांसेट नहीं है जिसको हम और आप लोग डिसकस ही कर सके वो बुक ही से आप लोग को असल में समझा जाएगी लेकिन बुक भी होना चाहिए साथ में कोई पेंसल या बलपायंट भी होना चाहिए तक अगर आप लोग इसके उपर नोट करना चाहें एक्स्ट्र बात हो और आप लोग इसको नोट कर सके लेकिन इससे पहले कि हम और आप लोग बुक को शुरू कर ले डेंडरान के बारे में एक और पाइंट भी आप लोगो बता रहता हूँ कि ये जो डेंडरान होता है मैं रेड मारकर से इनके साथ लिका लेता हूँ बुक ने लिका हुआ है कि जो Dendron होते हैं ये असल में Extensions होते हैं या असल में Extensions होते हैं याद रख लें अंग्रेजी में नहीं Extensions का लफज अगर Northern Science मा जाए तो इसका मतलब ये होता है ताकि फिर आपके लिए फिर मसलह ही create ना कर सके कि for example, for example, अगर आप लोग अपने बाड़ी में हेर्स को देख ले, यह हमारे बाड़ी के extensions हैं, अगर आप लोग हेर्स को निकाल दें, काड़ दें, तो क्या इसके अंदर saigtoplasm होगा PLAY? ना, इसके अंदर कोई nucleus होगा ना, इसके अंदर कोई आर्गेनिल होगा, ना, कुछ नहीं होगा, लेकिन जिस चीसे वो निकले वे हैं, यहाँ पे सेल्स हैं, इन सेल्स के अंदर यह सारा कुछ प्रेजिट होता है, इसे तुम से अगर आप लोग नियूरान को देख ले, यहाँ पे मेन बाडी है, इस बाडी के नहीं सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन अगर होगा भी तो बहुत कम होगा, लेकिन नहीं भी, नहीं होगा, लेकिन अगर मैं पूछो कि इन डेंडरान जो निकला हुआ है, क्या इसके अंदर कोई आर्गेनिल प्रेजेंट होगा, आर्गेनिल से मेरा मतलब यह है, इसके का लफज neuroscience में हम उस time पे लगाते हैं कि अगर किसी main body से कोई और body निकली हुई है cytoplasm हो या ना हो आरगेनील हर्गेज नहीं होगा तो पिर हम इसको extension कहते हैं इसका मतलब कि dendron extensions है इसका मतलब कि इसमें cytoplasm हो भी सकता है नहीं भी सकता है आरगेनील हर्गेज नहीं हो सकता इसमें आरगेनील प्रेजन नहीं होते है यह बड़ा टिक टाक पॉइंट है आप लोगो समझाने चाहिए बजाएए कि मैं निवरान का तीसरा पार्ट शुरू करो हम और आप लोग आपके कोर्स के अंदर कुछ receptors हैं उनको हम और आप लोग जल्दी जल्दी खतम कर लेंगे टेकनिकल पॉइंट से उनके अंदर तब जाके निवरान का जो तीसरा पार्ट है जिसको हम और आप लोगों ने एकजान कहा हुआ था वो पिर हम और आप लोग स्टडी कर लेंगे लेकिन अब जो दूसरा पाइंट है इसको पहले हम और आप लोग कवर कर लेंगे तो अगर आपके साथ बुक्स है और आप लोग पेज नंबर 85 आप लोग निकाल दे तो पेज नंबर 85 में उसने उपर टाप पे लिखा हुआ है क्लासिफिकेशन आफ रिसेप्टर लेकिन आपके बुक ने पेज नंबर 85 के इलावा पेज नंबर 105 अगर आप लोग उसको भ 25 दोनों के उपर है दोनों को हम डिसकस करेंगे कि इसके अंदर टेकनिकल पॉइंट्स क्या है तब जाके पिर हम इस निवरान का जो तीसरा पार्ट होगा एक्जान उसको हमरा आप पर शुरू कर लेंगे अगर आप देख लिए पेज नंबर 85 के उपर क्लसिफिकेशन आफ पैरा लिकाव लिकावबा है फोटो डिकावव है फोटो रिचेप्टर्स ओर रिसेप्टर्स जो लाइट के लिए रिस्पानसिबल होते हैं लेकिन याद राख लिएप लोगों से यह पूणी जा सकतі है कि photo receptors human beings के बाड़ी में किस argon के underpresent होते हैं वो कोई और नहीं है, वो eyes ही है क्योंकि eyes का main function photo light को receive करना होता है और अगर आप लोग देगे लिगे, detects light stimuli, for example, rods and cones cells in the retina of eye तो अगर rod को भी आप लोग underline कर ले, इसके उपर आप लोग number one लिख दे कोन को भी आप लोग underline कर ले, इसके उपर आप लोग number two लिख दे इसका मतलब यह हुआ कि photo receptors के दो types हो गए है, दूसरा question जो आप लोगों से पूचा जा सकता है वो है rods and cones, लेकिन जो rod वाले हैं वो बता लेता हूँ, यह आम तर पे इसका shape भी rod की तरह होता है और यह darkness के लिए, तारीकी में देखने के लिए responsible होता है ऐसे for example, अगर आप लोग केट्स को देख ले, डाक्स को देख ले, यह रात को असानी से देख सकते है इसका मतलब कि इन में जो rod वाले cells है, शाबा से ice के अंदर, इनकी concentration ज्यादा होती है लेकिन इनके साथ ही, कौन भी लिकावा है, जो कौन है, इसका shape भी कौन की तरह होता है जो ice cream अगर हम कहते हैं, कौन ice cream, इसी तरह से इसका shape भी होता है और जो कौन होता है, वो light के लिए responsible होता है तो अगर हम और आप लोग human being में देख ले, तो हमें light में बड़ी सबर्दस, वो जो है, सारा कुछ वो नजर आ जाता है इसका मतलब कि हमारे ice के अंदर, कौन cells की जो, receptors की जो concentration है, वो ज्यादा present होती है अगर्चे वो dark वाले भी present होते हैं, तो इन ही के base पे हम फिर animals को भी दो group में classify करते हैं, इतना हम death में नहीं जाएंगे कुछ ऐसे होते हैं, जो light में इनको नजर आते हैं, कुछ ऐसे होते हैं, जो darkness में इसको असानी से नजर आते हैं, जो dark वाले होते हैं, इनको हम फिर nocturnal कहते हैं, जो light वाले होते हैं, हम इसको पिर diagonal कहते हैं, इन ही के base पे हम इनको फिर classify भी हम और आप लोग इनको कर सकते ह हैं शाबा से तो इनके अंदर आप लोगों को से क्या क्या बात पूछी जा सकती है फोटो रिसेप्टर्स हीमें विंक्स के बाड़ी में कहां पे कंसेंट्रेटिड है आइस कितने किसम के होते हैं दो बता जिया यह बात आपके जेल में होनी चाहिए जो दूसरा गुरूप है हम इसको कीमो रिसेप्टर्स कहते हैं और बकार दो पर लिखा हुआ है डिटेक्स आइन्स और मालेकूल्स चेमिकल्स फार एक्जेम्पल रिसेप्टर्स फाउंड इन इपितिलियम इन नेजल नोज इपितिलियम फर डिटेक्शन अफ स्मेल और यह बात भी याद रख ले क कि आज से आप लोग smell के लिए लफज भी alfaction का लगा दें, alfaction हम medical science में smell को कहते हैं, यह बाद दफाए eater में alfaction का लफज लगा लेते हैं, तो फिर आपको पता हो कि यह smell के लिए है, and you know जो smell होता है, वो nose के तरू होता है, इसके मतलब कि जो alfaction वाले receptors होते हैं, ये nose के अंदर होते हैं, लेकिन जो alfaction वाले receptors होते हैं, ये chemo receptors के group से belong करते हैं, ये number one हुआ, smell alfaction, फिर आप देख ले, and those found in tongue for taste, जो taste है, इसको हम gustation या gustation हम इसको कहते हैं, इसको उपर आप लोग number two लिख देंगे, आज से आप साइंस में जो लफज लगाते हैं, वो gustation या gustation, बास दफ़ाइटा में ये gustation का लफज लगा लेते हैं, पिर आपके लिए मसला ना हो, तो इसको भी आप लोग underline कर लेंगे, इसको उपर आप लोग number two लिख देंगे, and chemo receptors are also found in hypothalamus, called asmo receptors that detect changes in osmotic pressure of blood one, इसका मतलब ये हु कि जो asmo receptors होते हैं, शाबा से, ये भी group chemo receptors से बिलांग करते हैं, इसके उपर आप लोग number three लिख देंगे, और इसका main function ये है, कि ये blood के अंदर asmotic pressure को detect करते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि ये blood के पेलरी इस vessels में ये present होता है, तो कहीं पूचा गया chemo receptors की कि कितने type से 3 हो गय हैं, लेकिन वो बाद दफा इस तरह से पूचा जाता है, कि जो gustation वाले receptors हैं, ये कहां पे concentrate करते हैं, तो पिर आपको पता होना चाहिए कि टांग के अंदर होते हैं, कहीं पूचा गया कि gustation वाले receptors हैं, वो किस group से बिलांग करते हैं, photo receptors हैं, chemo receptors हैं, mechanical receptors हैं, पिर आप लोग chemical चीज़ों को ये receive करता है, detect changes in pressure position, our acceleration, including receptors for touch, तो touch और bracket में लिखका हुआ है, मीजनर्स, तो प्लीज आप इसको underline कर लें, इसके उपर आप लोग number one लिख देंगे, इसका मतलब कि touch के लिए हम जो लफज लगाते हैं, वो मीजनर का लफज भी हम लगाते हैं, और उन receptors को जो touch को receive करते हैं, उसको हम मीजनर कहते भी हैं, जैसे अगर आप लोग किसी बंदे को touch कर लें, तो उसके लिए जो stimulus के लिए जो receptor responsible है, उसको आप लोग पिर मीजनर कहते हैं, ये number one हुआ, फिर देख लिए stretch, R, pressure, और अगर आप लोग R, इसके साथ एक और लफज भी लिख दे हैं, ये stretch को हम कहते हैं, pressure को हम कहते हैं, vibration को हम कहते है, no doubt इन तीनों के लिए हम ये लफ़र इस्तेमाल करते हैं, इन अधर वर्ज जो पेसीनियन वारे receptors है, इनको receive करते हैं, फिर लिखाव है, और बेरो receptors, यूनो बेरो कहते हैं, blood pressure को, in the wall of the blood vessel, blood vessel में होता है, और ये blood pressure को म hearing, कोई technical नाम इसके लिए नहीं है, number four आप इसके उपर लिख देंगे, और फिर equilibrium, जो कि I ears के अंदर ये present होता है, और air के pressure को equilibrium में रखता है, ये पिर हमारा number five हो जाएगा, तो कहीं पूचा गया, मेकेनो रिसेप्टर के कितने टाइप हो गया है, five हो गया है, या इन में से क कोई दिया गया, जैसे फार एक्जामपल पेसीमियन किस ग्रूप से बिलांग करता है, photo receptors, chemo receptors, mechano receptors, thermo receptors, तो फिर आप लों को पता होना चाहिए, कि ये mechano receptors से बिलांग करता है, अगर आप लोग पिर आगे जाए, तो इसने thermo receptors का लफ़ लिका है, detect temperature stimuli, बहुत है असान है, therm अगर आप लोग इसके उपर लिकना चाहिए, बेशाक आप लोग इसको लिक दे, इसको हम roofini हम इसको कहते है, R-U-F-F-I-N-I, roofini तो roofini वो वाले होते हैं, जो temperature के लिए responsible होते हैं, और पिर आखिर में लिका हुए नासी सेप्टर्स, और नासी सेप्टर्स ये वाहिद है, जिसके साथ नासी सेप्टर्स ये लिकावा है, और ये pain के लिए होता है, you know pain, दुक, दर जो होता है, इनके लिए आम तर पिर जो receptors responsible होते हैं, उनको हम फिर नासी सेप्टर्स हम इसको कहते हैं, तो हर एक receptor किस stimulus के लिए हैं, आपको पता होना चाहिए, जो group है, उनमें कितने KSM के वो receptors जो है, प्रेजन होने चाहिए, प्रेजन होते हैं, वो आपको पता होना चाहिए, कौन सा receptor किस group से बिलांग करता है, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, अब अगर आप लोग पेज नमबर 105 के उपर जाएं, तो वहाँ पे जो दिये गए हैं, उनको अब हम डिसकस करेंगे कि इसके अंदर टेकनिकल पॉइंट कौन कौन से हैं, तो अगर आप पहला देख लो, उसने लिकावा है, टेस्ट वाला, and you know, कि टेस्ट वाले को हमने इसे पहले डिसकस किया, टेस्ट के जो receptors है, नमबर वन, वो तो प्रेजन है, टॉंग के उपर, जबान क के ऊपर है, टेस्ट के लिए डिसपांसिबल है, लेकिन जो टेस्ट है, अगर आप लोग वह से देख लें, ये कीम और रिसेप्टर्स के गृुप से भी बिलांग करता है, इतना भी आप लोग पता होना चाहिए, कि उससे ये बिलांग भी करता है, शाबसे, तो जो इनके फिर फर्दर फॉर टाइप्स है तब जाके तो यह हमारे लिए स्पेशल बन जाता है बाकी में इतने जारा टाइप्स नहीं है टेस्ट वाले में ज्यादा है और अगर आप लोग इन फॉर को देख ले तो नाम आपको याद होने चाहिए मिलते जुलते हैं लेकिन पिर आपके लिए confusion ना हो फिली फारम, फंगी फारम, फोलियेट, सरकुम्वेलेट इनमें important points क्या है वो आप लोग अंडरलाइन करते जाएंगे फिली फारम अगर आप लोग देख ले वो कौन shaped है या आप लोग इसको ज़रूर अंडरलाइन कर लेंगे फंगी फारम, mushroom shaped है, foliate, a series of folds, जिस तरह के towel होता है, तोलिया होता है, कपड़े होते है, इसको हम और आप लोग fold करते हैं, तो folding इसकी shape होती है, और फिर लिकाए circumvillate, shaped like flat mons, यह mons या आप लोग जो गास वगरा होता है, या गंदम से हम और आप लोग कोई चीज को हम collect कर लेते हैं, जो जानवरों में, इनको जमीनों में, एक खास किसम के टेले के अंदर इसको बन करते हैं, तो उस टेले को परस्तों में आप लोग बुसाडा कहते हैं, लेकिन English में हम इसको mons कहते हैं, तो जो circumvillate वाले होते हैं, इसका जो shape होता है, वो mons की तरह होता है, तो कम असकम आप लोग को हर ए provide किया हुआ है, tip, फिर back, फिर sides, और फिर center, तो आपके course के मताबिक जो tongue है, इसके four main parts है, तो हर एक पार्ट में, कौन-कौन सा वाला receptor जो है, ये present होता है, इसको भी आप लोग underline करते जाएं, मैं फिर पूछोंगा आखिर में आप लोग को से, ये फिली फारम के साथ लिका present है, which is why tongue look rough, इसका मतलब ये हुआ कि मेरे लिहाद से, फिली फारम सबसे ज्यादा होनी चाहिए, क्योंकि ये पूरे टंग के उपर present है, अगर आप लोग फंगी फारम के उपर आ जाए, लिकाव मश्रूम शेप, यूनो फंगी फारम जाई, मश्रूम को हम कहते हैं, and found at the tip and sides of the tongue, इसका मतलब कि ये सिर्फ और सिर्फ टिप और साइट के उपर present होते है, ये सेंटर और बेक पे नहीं होते है, इतना आप लोगो को पता होना चाहिए, और फिर लिका हुआ है, फोली एट वन, a series of folds, मैंने बता जिया के folding shape होता है, along the sides of the tongue, ये सिर्फ और सिर्फ साइ होते हैं, तो MCQs में आप लोगों से क्या बात पूची जा सकती है, वो ये, कि हमारा जो ठंग है, उदर पे आप लोगों को group दिये जाएंगे, कि जो tip है, इन में से, इन में से कौन सा group है, जो कि इन के ऊपर present होते है, आप लोगों को पता होना चाहिए, तो tip पे कौन कोन से इन चार में से हमारे साथ हो गए है, उनकी आप लोग प्रेटिस कर लेंगे, सेंटर में इन चार में से कौन कोन से हो गए है, साइट्स पे इन चार में से कौन कोन से हो गए है, बेक में इन चार में से कौन कोन से हो गए है, तो इनको आप लोग पिर खुदी तोड़ा सा प् पूछे सकती है कि जो टंग होता है इसका जो टिप होता है इन में से किस यो रिशेप्टर प्रेसैटर होते हैं वह हो शेप दिये जाएंगे तो भी आप दोंको पता चल जाएगा लेकिन अगर बैड़रोगों से जनरे ने पूछ से जब ने पूछों के जो सेंटर हुआ हमार स्ट्टउंग के सेंटर में और कोई रिस्टर नहीं होता सिरु फिली फारम होते हैं बाकी जगवां पे इसको फुद ईलोकेट कर सकते हैं एक लफज तो उन्हें नहीं दिया हुआ हे लेकिन अगर आप लोग इसका लिखते जाए तो आप लिखते जाए इनके साथ लिख दे इसका जो function है फिली फारम का वो एंटी बेक्टेरियल है यानि एंटी बेक्टेरियल का मतलब यह है कि जब आप लोग कुछ काते हैं पीते हैं या कुछ और होता है उसके अंदर अगर बेक्टेरिया बगारा प्रेसेंट है तो यह इनकी चुंकि लुक रफ होती है इसको ग्रा टेस्ट वाला है इसका function एंटी बेक्टेरियल नहीं है लेकर अगर आप लोग फॉलियेट के उपर आजाए तो भी आप इनके साथ लिख सकते हैं कि यह भी टेस्ट के लिए responsible होता है मुटलिफ किसम के टेस्ट के लिए responsible होता है लेकर अगर आप लोग सरकूमलेट के उपर पर आप इनके साथ लिख देंगे कि यह बीटर टेस्ट के लिए होता है इसका मतलब यह हुआ कि अगर आप लोग इन चारह में भी देख ले तो जो फिली फारम है जो के सबसे ज़्यादा है यह टेस्ट के लिए नहीं होते हैं अन्टी बेक्टेरियल है बाकी तीन टेस्ट के लिए होते हैं इसका मतलब कि जो हमारा टंग है उसका जो सेंटर है जिसमें सिर्फ फिली फारम है और फिली फारम टेस्ट के लिए ही नहीं एंटी बेक्टेरियल है इसका मतलब कि हमारे टंग के जो सेंटर हुआ वो टेस्ट ब्लाइंड हुआ वो टेस्ट के लिए नहीं होता है तो यह पॉइंट्स प्लीज आप लोग इसको जरूर देख लेंगे अगर आप लोग जाएं स्मेल के लिए तो स्मेल में कोई खास बात है नहीं हां इतनी है कि स्मेल को हम और आप लोगों ने अलफेक्शन का हुआ था और जो स्मेल वाले होते हैं इनकी कंसंट्रेशन नोस के अंडर बहुत जादा होती है और जो स्मेल है अलफेक्शन है यह आम तोर पे कीमो रिसेप्टर्स के गुर्प से बिलांग करता है टच है टेक्टीशन है लेकिन टच को हम और आप लोगों ने इससे पहले भी एक नाम दिया हुआ था एक नाम दिया हुआ था कि टच टेक्टाइल से निकला हुआ है और जो टेक्टाइल होता है यह लफज टेंटेकल जो फस्टियर में जो सेलेंटरेट्स है जहां पर हाइडरा होते हैं वहां पर टेंटेकल होते हैं टेंटेकल का लफज टेक्टीशन से निकला हुआ है टेक्टीशन का मतलब टच होता है इस पिबूस ने का हुआ है नासी सेप्शन या नासी सेप्टर्ज हम इसको कहते हैं यह प्रेजेंट होते हैं और जो पेंड वाले होते हैं अगर आप लोग इसके निचा आजाए तो वहां पे तीन इसके फिर फर्दर टाइपस होते हैं नीचे वह लिकावे क्यूटेनियस जो स् दफ़ा पेन प्रोड्यूस होता है यह उनको रिसीव करते हैं इसका मतलब के पेन वाले के फिर फर्दर टाइप्स हो गए हैं त्री उनको भी आप लोग अंडरलाइन कर लेंगे एक चोटा सा क्विज आप लोगों को दे रहता हूं साथ में फारिवर इंफरमेशन लिका अगर आप देख लिए उसने जो बात पूची हुई है वो यह है कि स्किन कंटेंस एराउंड टू हंडेड़ पेन रिसेप्टर इसका मतलब के पेन रिसेप्टर की कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है लेकिन मेरे ख्यार में इसी ही सेंटर्स को अगर आप लोग रीट कर ले तो पता चल जाएगा कि हीमेंड बीक्स के बाड़ी में सबसे कम रिसेप्टर किसके होते हैं वो वारम्त के होते हैं तो इस तरह की बाते आम तरपीन से पूची जाती हैं यह तो वह बाते हो गई हैं जिनको हम और आप लोगों ने शेयर कर लिया है कि सेल बाड़ी है सेल ब आपके कोर्स में सारे रिसेप्टर्स तो नहीं है कुछ है लेकिन इसके उपर किस तरह के MCQ आते हैं कुछ बात है मैं आपके साथ शेयर कर ली है बाकि आप लोग इसके ऊपर तोड़ा सोचेंगे और और क्वेस्टन आपके जहन में आ जाएंगे जो तीसरा पार्ट है उसको हम और अप लोग एकजान हम इसको कहते हैं यह जो तीसरा पार्ट होता है इसको हम आम तोर पे एकजान हम इसको कहते हैं और यहां पे मैं लिकाल लेता हूँ एकजान यह तीसरा पार्ट हो गया यह AXON है यह AXON है एकजान लेकिन EXON नहीं है अ और पर प्रेजेस्वुटे है तो ये एक्जान होता है याद राकल इसके लिए आपके भूले जो लफज इस्तेमाल 폐 होया है वो यह है कि ये आॉट्गो उ T और एक अंदाजे के मुताबिक जितना सेल बाडी के अंदर साइटो प्लाजम होता है उससे कहीं जियादा इस एक्जान के अंदर होता है क्योंकि एक्जान में तीन पार्ट में जो सबसे लेंटी पार्ट है ना वो एक्जान होता है ये सबसे लेंटी पार्ट होता है मीटर में इसकी लेंट होती है तो अंडरस्टूड बात है इतना साइटोपलाजम सेल बाड़ी के अंदर नहीं होता जितना के एक्जान के अंदर होता है इसलिए एक्जान के साइटोपलाजम को हम फिर एक्जोपलाजम कहते हैं और ये बात में आपनों को उधर बताई हुई थी कि क्यों हम इसके साइटोपलाजम को हम एक खास नाम नहीं दे थे क्योंकि आल लेडी हमने एक्जान वाले को एक्जोपलाजम का नाम दे दिया है इदर पर इनकी जरुवत भी नहीं पड़ती और नामबर टू वो ये है कि अगर आप लोग इस सेल बाडी के अंदर देख ले मुक्तलिफ किसम के आरगेनिल आप लोगों को नदर आ रहे हैं वो सारे के सारे आरगेनिल इसके एक्जान के अंदर भी प्रेजेंट होते हैं ये प्रेजेंट होते हैं एक्सेप्ट न्यूकलियस कि न्यूकलियस सिर्फ उदर सेल बाडी के अंदर होता है इदर एक्जान में नहीं होता इसलिए मैं आपके साथ यह बाद शेयर की भी कि जो cell body है, हम इसको cell body कहते भी इसलिए है एक opinion यह है कि इसका shape cell की तरह होता है दूसरा जो opinion है वो यह है कि चुँके cell neuron के जो nucleus है वो इसके cell body के अंदर होता है तब जाके हम इसको cell body कहते है अगर यह किसी और जगा पे होता हो सकता हम उसको पिर main body, cell body हम पिर उसको कहते है दूसरा reason इसके पीछे यह है cell body का कि इसके यहाँ पे वो nucleus यह भी present होता है तो medical science में वो structure कि जिसके अंदर nucleus ना हो बाकि सारी चीज़े present हो तो उसके लिए हम जो लफज लगाते है ना वो outgrowth का लगाते है तो यह दो तोड़े technical लफज है outgrowth और साथ में यह जो extension है इन दोनों में फरक हुआ extension में साइटोपलाजम हो भी सकता है नहीं भी सकता लेकिन आरगेनिल कोई भी नहीं होगा exam में साइटोपलाजम है सारे आरगेनिल्स है निउकलियस नहीं होगा तब जाके हम outgrowth का लफज यह लगा लेते हैं डेंडरान बहुत ज़्यादा हो सकते है exam हमेशा के लिए एक होगा exam is always and always one यह हमेशा के लिए एक होगा लेकिन साथ में बता दिया है कि यह सबसे lengthy होता है यानि यह largest part है निवरान का जो के present होता है अगर आप लोग इस exam को देख ले जो के एक होता है बता रहों बार बार lengthy होता है इन से इस तरह के roots निकले हुए होते है यह branched होता है इस तरह के plant होता है उसका में ट्रंक होता है बाड़ी होती है उन से पिर roots निकलते है इस तरह से इन से भी ऐसे roots निकले हुए होते है कितने होते हैं बहुत ज़्यादा होता है पिर हर एक root divide or redivide होता है हर एक root divide or redivide होता है जब further इन की division ना हो तो भी हम इनको dendrites कहते हैं तो भी हम इनको डेंडराइट्स कहते हैं तो प्लीज, मेडिकल साइंस में, नियूरो साइंस में आपके कोर्स के लिहाद से भी ये जो डेंडराइट का लफज है ये हम डेंडराइट के लिए भी लगाते हैं और ये हम एक्जान के ब्रांचिस के लिए भी हम इनको लगाते हैं, दोनों के लिए सेम होता है, इटावे भी इन दोनों का मतलब एक यूगर डेंडराइट का मतलब ये भी होता है, वो भी होता है, लेकिन चुंकि ये नाम डेंडराइट, डेंडराइट से मिलता जुलता है, तब जाके हम इनको आम तोर पे तब जाके हम इनको आम तोर पे डेंडराइट ये जो होते हैं ये एकजान वाले होते हैं सिर्फ एकजान वाले नहीं होते हैं बलकि डेंडरान वाले होते हैं लेकिन चुंकि ये नाम मिलते जुलता है डेंडरान से तब आम तोर पे students डेंडरा वाले को डेंडराइट केहते हैं इस वाले को कोई खास नाम नहीं देते हैं जिस तरह के वो डेंडराइट थे इसके उपर रिसेप्टर से ट्रंस्डीूसर से इसी तरह से यह जो डेंडराइट होते हैं इनके उपर जो चीज प्रेजन्ट होती है इनको हम आम तर पर कहते हैं स आप लोगों को याद हो हम और आप लोगों नहीं बत पड़ी कि इधर पे वो Neural Transmiters बनते हैं वो Neural Transmitters इधर से नीचे आते है और इन साइने प्रेर्मिनल के अंदर फिर ये स्टोर होते हैं यानि इन इर ट्रस्मिनल के यहां पर गिर जाते हैं तो अगर आप लोग यह देंडरान के क्या है, receptors को देख लेए, उसका main function stimulus को receive करना है लेकिन अगर आप लोग exam के terminals को देख लेए, इसका जो main function होता है कि इनके अंदर जो साइनेप्टिक टर्मिनल्स होते हैं, साइनेप्टिक जो नाफ्स होते हैं, यह इनको रिसीव करता है। इसके ओपर कुछ रिसेप्टर से ओभी में आपके साइब कर ली हैं, यह सारी बाते हैं आप लोगों को पता होना चाहिए, थैंक यू वरी मुच